आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया in the given figure not drawn to scale A B parallel to C D, find the value of x. अब देखो हमें जो ए बी गिवन है वो पैरेलल है सी डी के, तो हमें वैल्यू एक्स, इस कंप्लीट जो एंगल है इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखो इस एंगल की अगर हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो हम एक लाइन जो है पैरेलल ड्रॉ कर लेंगे किसके, सी डी और ए बी के। अगर हम बात करें ए बी के, अगर हम पैरेलल ड्रॉ करेंगे तो सी डी के भी पैरेलल होगी, तो हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। देखो हमारे पास लेट अस सपोज कि ये लाइन जो है हमारे पास पैरेलल है ए बी और सी डी के, हम नाम दे देते हैं इसे कि ये हमारे पास पी और क्यू लाइन है, ठीक है। अब हम बात करें इस एंगल की, इस एंगल की बात करेंगे और इस एंगल की बात करेंगे, दूसरा हम इस एंगल की बात करेंगे और इस एंगल की बात करेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें, हम नाम दे देते हैं कि ये हमारे पास एंगल वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है। तो अगर हम बात करें एंगल एक्स, तो एंगल एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, ये कंप्लीट एंगल है, तो angle x will be equal to angle four plus angle three के इक्वल होगा। तो एंगल फोर और एंगल की थ्री, एंगल थ्री की वैल्यू हमें मिल जाए तो हम एंगल एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो उसके लिए देखो अगर हम बात करें, अगर if A B parallel to, हम लिखेंगे if A B parallel to P Q है हमारे पास, then angle A B O, O point है हमारे पास, तो angle A B O will be equal to angle B O Q, या फिर हम कह सकते हैं कि एंगल वन के इक्वल होगा। क्यों होगा? बिकॉज अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, एंगल है, ठीक है। ए बी ओ की वैल्यू कितनी है, फोर्टी डिग्री है हमारे पास, forty degree is equal to angle one, तो एंगल वन की जो वैल्यू आ गई वो हमारे पास फोर्टी डिग्री आ गई, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि एंगल वन प्लस एंगल फोर, ये कंप्लीट जो एंगल है लाइन पर जो एंगल बनेगा वो वन एटी डिग्री का होगा। तो हम कह सकते हैं कि एंगल वन प्लस एंगल फोर कंप्लीट एंगल हो गया, इज इक्वल टू कितना होगा, वन एटी डिग्री। एंगल वन की वैल्यू फोर्टी है तो angle four, forty plus forty degree plus angle four will be equal to one eighty degree. यहाँ से angle four is equal to one eighty degree minus forty आ गया हमारे पास, जो कि कितना होता है वन फोर्टी। तो एंगल फोर की तो वैल्यू आ गई हमारे पास one forty degree plus angle three की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। थ्री की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, हम कह सकते हैं if P Q parallel to C D, हम लिखेंगे if P Q is parallel to C D, if P Q parallel to C D then हम कह सकते हैं कि एंगल सी डी ओ, ये जो एंगल है हमारे पास C D O, angle C D O will be equal to, वो किसके इक्वल होगा, इसके देखो अल्टरनेट अपोजिट एंगल कौन सा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की बात करें तो कौन सा है हमारे पास, एंगल टू है, will be equal to angle two, because अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गया, ठीक है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि एंगल सी ओ डी की वैल्यू हमारे पास कितनी है, 35 डिग्री है, तो angle two is equal to कितना हो जाएगा, 35 डिग्री। सेम उसी तरह हम कह सकते हैं कि एंगल 2 प्लस एंगल 3 जो है हमारे पास कंप्लीट जो एंगल होगा वो लाइन पर कितना होगा, 180 डिग्री का होगा। तो हम कह सकते हैं कि एंगल 2 प्लस एंगल 3, देखो एंगल 2 प्लस एंगल 3 ही है ये जो एंगल कंप्लीट एंगल है, एंगल 2 और यहाँ से यहाँ से यहाँ तक एंगल 2 है और एंगल 3 है, तो इज इक्वल टू कितना हो गया हमारे पास 180 डिग्री होगा। एंगल 2 की वैल्यू 35 डिग्री है तो 35 degree plus angle 3 will be equal to 180 degree, ठीक है। यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाएगी angle 3 will be equal to 180 degree minus 35 degree is equal to कितना होगा 145 डिग्री। एंगल 3 की वैल्यू 145 डिग्री आ गई तो 145 डिग्री, तो एंगल एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ से कितनी आ जाएगी 140 प्लस 140 तो 280 और उसमें 5 और ऐड कर दे तो 285 आ जाएगा हमारे पास, तो 285 डिग्री जो है एंगल एक्स की वैल्यू आ गई। अब बात करें ऑप्शन की तो देखो 285 डिग्री हमें ऑप्शन 3 में गिवन है, so option 3 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।